हेलो एवर्बड़ी अमरीकीन मोदी वेलकमिंग यौल इन एकडेमिक जी नी बाई द गुजराथी, फॉर्द गुजराथी, इन गुजराथी फ्रेंट्स, आई येल्स इन गुजराथी ना आ सेगमेंट मा आज नो वीडियो छे परफेक्ट प्रिजेंट्न टेंस अनने perfect future टेंस ओपर यले के पूर्णवर्थमान काड़ अने पूर्णवविश्य काड़ अई तमने उग जना वीश के परफेक्ट पास्ट्न नो वीडियो आपने simple पास्ट्न नी जोड़े part 2 मा ले लितौचे अने जिटला भी वीडियो आपने बनाविया चे ग्राम बनना ये बद्धानी लिंक डिस्क्रिप्शन मा मुखे लिजे तम्हें प्लीज ए वीडियो जोजो कि जेती करी हैं तम्हें घरे बेटा IELTS बनीशक हो जो आई IELTS बनता पहला ग्रामर आवडवू घणू जरूरी जे तो प्लीज वीडियो एंड सुधी देख जो अने शेर करो सब्सक्राइब करो एंड प्लीज प्रेस दे बैल आइकन पर नोटिफिकेशन वेल्कम ओल तो आपने स्टार्ट करेशू पर्फेक्ट प्रिजेंट टेंस थी यहले के पूर्ण वर्त्मान कार्दी वाट इस पर्फेक्ट प्रिजेंट टेंस सुधी पहला तो नहीं डेफिनिशन समझे जरे भूतकाण मां कोई क्रिया थाई गई चात्व तो पती गई चे पड़ असर अजी चाल हो जे तरह तैने पर्फेक्ट प्रिजेंट प्रिजेंट टेंस क्या वाई अमें बनी शके के गटना बे वर्ष पहला भी बनी होई और दस वर्ष पहला पण बनी होई पन तमारा ब्रेइन माई लेके स्पीकर जे व्यक्टी बोले चे ना दिमाग मेनी असर चाल होई तरह ने पूर्ण वर्तमान कार के वाई एक सिंपल एक्जाम्बल जेना शमझ आनों पर रहे दना करेशों में ताज मेल जोई यो छे ओके मैं खरेखर मां ताज मेल चार वर्ष पहला जोई गटो तो अक्षल ता पास्टेंस था वूज होई है पॉण मारी मेमरी समां मारा वीचारों मां ताज मेल देखवा नी हुँ आभू गयो छूं तो जहने आवी गटना नी वाद थती हो यह बूतकाण में कोई करिया पती गई चे पन तेनी असर हजी पन चालू चे त्यारे तेने परफेक्ट प्रेजंट टेंस यह पूर्ण वर्थमांद काल केह वाए यहना त्रों टाइप चे पहलो टाइप चे उन्सपेसिफ़ाइ ताइम अगो तो एना अपने समझवान परेत्न करिशो स्क्रीन पर मैंनी देफिनिशन वाँची शको चो perfect present tense is used to describe an event that happened earlier when the time is not specific expressions like once several times many times ever never so far yet already before etc can be used in perfect present tense any specific time such as yesterday one day that day when i was in college etc cannot be used in perfect present tense to friends in simple words अना आरी ते समझी शकाए के time जारे specific होए त्यारे perfect present tense ना आवे पर जारे time specific ना होए त्यारे unspecified time होए त्यारे perfect present tense आवे तो सब्सक्री पहला एना formation ती समझान परहतना करिशों simple example जे I have seen the Taj Mahal I have seen have plus V3 subject plus have plus V3 plus object I have not seen the Taj Mahal I have not seen the Taj Mahal subject plus have plus not plus V3 plus object अने question ही बात करें यारे interrogation ही बात करें त्यारे have I seen the Taj Mahal have plus subject plus V3 plus object अने question mark simple formation जे have plus PP अत्वा I have plus V3 ना उप्योग ती अपने वाक्या बनावी शेक है जे example त्याने समझान परहतना करीशों screen परता में पहलो example देखी शेक होचो बहला टाइप माटे नू example जे I have called him many times क्या रे कोई चौकर समय कॉल करें लो एनी घटानी वाद ना थी बूदकार मा क्या रे एने मैं गणी वगत कॉल करियो छे अनू गुद्रादी मा भाशन ता था था ये छे she has not watched that movie ever तेहने क्या रे ते मूवी देखी नथी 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 के अवाँ जे ले नेगेशन नी बात था ही अनू तेहरे interrogation नी बात करिये तारे have you traveled in a bus ago पहला क्या रे तमें बस मा ट्राविल करियो छे second type छे change with time okay screen पर तमें definition वाँची शको चो perfect present tense is used to explain something that has changed in various aspects over a period of time information भी तमें screen पर माँची शको चो subject plus has अत्वा have plus v3 plus object अले का affirmation होय तो subject plus has अत्वा have plus not plus v3 plus object अले का affirmation होय तो screen पर में एक्जांबल देखी शको चो he has become funnier with passing days तूख माच जेम दीवस हो गया तेम वधारे वधारे ते मजा क्यो थाई गयो चे आम कही शकाय चे the government has become more careful in public health government वधारे careful थाई चुकी चे public नी health माटे यले public नी health माटे विचारवा माडी चे थर्ड टाइब चे accomplishment तमी screen पर नी definition वांची शको चो perfect present tenses also used to talk about an accomplishment without a specific time formation सेम चे एक्जांबल दी आपने समझान प्राजन करी शो man has climbed the average man has climbed the average man has climbed the average मानस average सर करी चुक्यो चे jay has learned acting now जय हवे acting शिखी चुक्यो चे scientists have developed vaccine वग्नानी कोई vaccine डेवलप करी ली दी चे लेके काम पती गऊचे accomplishment थाई चुक्यो चे सेकंड चे perfect future tense लेके पूर्ण भविश्य कार यहनों मा अर्थ होता है के भविश्य मा कोई क्रिया थाई चुकी हशे तेना बै टाइप चे type पन तमी screen पर देखी शे को चो use one completed task before a specific thing in future perfect future tense is used to describe an event that will happen in the future before something else friends अहीं कोई एक बीजी गटना थावानी चे एनी पहला पहली गटना थाई चुकी हशे यह दर्शाव हो हो है तेरे perfect future tense न उप्योग थाई screen पर तेना example तमना समझावन पर अतना करिश एक जनरल पहला example लई लई यह कोई गटना नहीं वात करिए आई विल हैव ड्रीवन अ कार at that point of time अत्वा तो आई विल हैव रीजड माउंट आबू टुमोरो अवदी काले हूं माउंट आबू पहुंची चुक्यों होईश आमा अपड़े रेफरेंस मां कई श्रकाय के जारे तू पहुंची से नहीं पहला हूं पहुंची गयों होईश पर अतर तमने समझाव माठ एक स्ट्रक्चर न offers आपायरो जो आई विल हैव रीजड अमाउंट आपू तो वह प्लस भी थ्री टू श्मपल फोर्मेंशने साब्जेक्ट प्लस वील प्लस हैव उप्लस वीथ्री प्लस ऑब्जेक्ट गर नेगेशन ही बात किरे तो आले समझाटoter अले समझा समझाट न प्लस अब्जेक्ट अनेक्वेशन तो स्क्रीन पर तम्हें पहलू एग्सेंबल देखी शको चो बाइनेक्ष्ट दिवाली आउ विलाव स्टाटेड माई ओन बिजनेस आवती दिवाडी पहला तो में मारो बिजनेस शरू करी लिदो हशे अगें बेगटानी वाद थाई दिवाडी आवता पहला मारो बिजनेस शरू थाई चुक्यों हशे I will not have completed my homework when the movie starts on television तेलिवीजन में तरे movie start थशे नहीं पहला मारो homework पत्यू नहीं होए बभविश्य मा करिया पती नहीं होए नहीं केशन ही वाद थे और इंटिरो केशन ही वाद करें Will you have learned English before your IELTS test शुद आरा IELTS दी exam पहला तो test पहला तमें English शीखी चुक्या आशो क्विशन नहीं वाद चे Second use पर आपने जाई शू तमें स्क्रीट पर नी डेफिनिशन वाँची शगो चो Second use चे Duration before something in the future Definition चे Perfect future tense is used to describe an action that will start and continue up until another action in the future Formation same अचे Friends, आनोरत हो थो के भविश्य माँ जारे बीजी गटना कोई शरू थाशे ये पहला कोई पहली गटना पती कही हाशे पहलो एक्जम्बल तमें स्क्रीट पर वाँची शगो चो I will have done part-time job before I leave अत्वा तो I will have done part-time job for a year before I leave ये एले मैं एक वर्ष माटे part-time job करे लिए दिया शे मूझ आरा job थोड़ी तरने पहला Second example तमें स्क्रीट पर वाँची शगो चो By the 20th, Raj will have worked with an MNC for 6 months वीस तारिक पहला राज ये छो महिना MNC माटे काम करी लिए दो अशे तो friends आपने आजे बनिया perfect present tense और perfect future tense perfect past tense already अनी description मा लिंक मुगी जे जे simple past tense जोड़े में बना वेलू तो please share this video subscribe the channel and press the bell icon for notification Thank you very much i मेए थार अज़ कि य व झार